Hello everyone, welcome to Competition Community's YouTube channel. Competition Community के यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मेरा नाम है Pranjal Singh and I am the faculty of law in the Competition Community और आज आप लोगों के लिए मैं लेके आया हूं एक और वीडियो लेक्चर। आज का हमारा वीडियो लेक्चर होगा constitution Of India के अंडर में preamble को, यानी कि इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे preamble के बारे में, पूरा कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग को डेवलप करेंगे preamble के बारे में। तो इसका मतलब ये है कि जो हमारे लॉ students हैं वो तो ऑलरेडी जानते हैं preamble का मतलब और preamble को पढ़ना कितना जरूरी है वो, लेकिन ये मैं बात करना चाहूंगा उन लोगों से, ये हमारे उन व्यूअर्स से जो लॉ लॉ बैकग्राउंड को बिलोंग करते हैं, यानी कि जो लॉ बैकग्राउंड से नहीं है, नॉर्मल सिटीजन्स, अगर आप पढ़ाई कर रहे हैं तो भी, और अगर आप नॉर्मली वर्किंग क्लास से हैं या अगर आप स्टूडेंट हैं, जूनियर हैं, स्कूल लेवल में हैं, तो क्यों ये वीडियो लेक्चर आपके लिए जरूरी है। मैं कोट करना चाहूंगा जस्टिस दीपक मिश्रा की एक बात, जब वो छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट में आए थे लीगल सर्विस अथॉरिटीज के एक प्रोग्राम में। जस्टिस दीपक मिश्रा हमारे इंडिया के एक्स चीफ जस्टिस भी रह चुके हैं। उनसे एक सवाल पूछा गया और उसके जवाब में उन्होंने ये बताया कि आ, उनको ऐसा लगता है कि जो constitution Of India की किताब है वो कंपल्सिव होनी चाहिए स्कूल्स और कॉलेजेस में, और constitution Of India एक ऐसी किताब है जो हर सिटीजन को कंपल्सरीली पढ़नी चाहिए। वो क्यों पढ़नी चाहिए? वो इसलिए पढ़नी चाहिए क्योंकि constitution Of India को पढ़ने के बाद असल में हर सिटीजन जो है इस कंट्री का वो एजुकेट हो जाएगा अपने राइट्स को लेके, वो अवेयर हो जाएगा डेमोक्रेसी को लेके। और अगर हम बात करें constitution Of India को पढ़ने की, तो अगर आप constitution Of India की बेयर एक्ट को या उस किताब को पलटेंगे तो आप शुरुआत में इंडेक्स के बाद सीधे पहुंचेंगे कहाँ पे? preamble पे। preamble को जब आप खोलेंगे तो आप देखेंगे कि ये preamble में कुछ तो लिखा हुआ है जो हमें समझ नहीं आ रहा है, और इसी में लोग गलती कर देते हैं और preamble को पलट के आगे बढ़ जाते हैं, क्योंकि लोगों का ऐसा मानना होता है कि preamble क्या होगा, कोई प्रीफेस होगा, इंट्रोडक्शन होगा, एब्स्ट्रैक्ट होगा, कुछ पोइटिक वे में ऐसा लग रहा है लिखा हुआ है, लेकिन ऐसा नहीं है। आज जब हम इस वीडियो लेक्चर को कवर करेंगे और इस वीडियो लेक्चर को पढ़ेंगे तब हमें समझ में आएगा कि preamble की इंपॉर्टेंस क्या है। preamble असल में एसेंस है हमारे Constitution का, preamble असल में स्पिरिट है हमारे Constitution की। और इस वीडियो लेक्चर में हम कोशिश करेंगे कि पूरा का पूरा जो अंडरस्टैंडिंग है preamble को लेके वो नॉन लॉ बैकग्राउंड के लोगों को भी पूरी तरह से समझा दी जाए और आपके दिमाग में भी preamble का डाउट पूरी तरह से क्लियर हो जाए। तो आज के इस वीडियो लेक्चर को हम शुरू करते हैं। आज हम पढ़ने वाले हैं constitution Of India के अंडर में preamble को, और हम कैसे पढ़ेंगे preamble को? हम रिफर करेंगे केस लॉस को, यानी कि अगर कुछ केसेस हैं preamble से रिलेटेड तो उनमें क्या रूलिंग आई, क्या इंपॉर्टेंट इश्यूज को हाईलाइट किया कोर्ट ने। उसके साथ ही साथ हम देखेंगे अमेंडमेंट्स को, यानी कि अगर कोई अमेंडमेंट आज तक Constitution में हुआ है तो वो कौन सा है और उस अमेंडमेंट में क्या की चेंजेस हुए। और उसके साथ ही साथ हम देखेंगे इंपॉर्टेंस ऑफ द preamble को, और साथ ही साथ हम देखेंगे ऑब्जेक्टिव ऑफ द preamble को। तो आज के इस वीडियो लेक्चर को हम जल्दी से शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए आगे बढ़ते हैं। तो किसी भी टॉपिक को शुरू कर लेने से पहले जरूरी होता है उसके मीनिंग को समझ लेना, यानी कि स्क्रैच से शुरू करते हैं हम किसी भी टॉपिक को। ये हमारे लेक्चर्स की एक की हैबिट है, एक पेटेंट हैबिट है, जो हमारे रेगुलर व्यूअर्स है वो इस बात को जानते हैं। तो आज हम सुनेंगे सबसे पहले preamble के बारे में मीनिंग से शुरू करते हैं।
मीनिंग क्या कहती है? तो हमने एक असेंडिंग ऑर्डर में लगा रखा है, यानी कि स्क्रैच से मीनिंग को समझेंगे और स्टार्टिंग से फिर बढ़ते हुए आगे जब जाएंगे तो हम थोड़े से प्रोफेशनल डेफिनेशन की तरफ आगे बढ़ेंगे। तो अगर हम पहली मीनिंग बेसिक अंडरस्टैंडिंग के लिए समझने की कोशिश करें तो पहली लाइन क्या कह रही है? An introduction और a preface for example to a book, a written document, speech etcetera that explains its purpose. यानी कि कोई भी इंट्रोडक्शन या इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट किसी बुक का या किसी रिटन डॉक्यूमेंट का या प्रीफेस जो किसी डॉक्यूमेंट का या बुक का होता है उसको हम एज अ preamble कह सकते हैं। यानी कि किसी लेमैन को अगर समझना हो या किसी लेमैन को आपको समझाना हो तो आप कह सकते हैं कि आपने बुक देखी है, उस बुक के स्टार्टिंग में उसका प्रीफेस या इंट्रोडक्शन होता है, बस वही preamble होता है या उसको हम preamble कह सकते हैं। की पॉइंट्स क्या देखे हमने यहाँ से? इंट्रोडक्शन और प्रीफेस जो किसी बुक का क्या एक्सप्लेन कर रही है, पर्पस बता रही है। ठीक है सर, ये डाउट तो हमारे दिमाग में क्लियर हो गया। आगे बढ़ते हैं। सेकंड डेफिनेशन क्या कह रही है? Preamble is an introductory statement in a document that explains the document's philosophy and objective. अब यहां से हमने एक स्टेप ऊपर लिया, यहां उसने बोला था पर्पस बताया, यहां पे भी लाइन सेम ही यूज हुई, इंट्रोडक्शन और प्रीफेस, यानी कि इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है किसी डॉक्यूमेंट का, लेकिन यहां पे हमने क्या बोला, उस डॉक्यूमेंट का क्या बता रहा है वो, फिलोसफी और ऑब्जेक्टिव्स, यानी कहना यही चाह रहा है पर्पस को, लेकिन और अच्छे से क्रिस्प वर्ड का इस्तेमाल किया। ठीक है सर, यानी कि एक इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है, एक इंट्रोडक्टरी लाइन है, एक इंट्रोडक्टरी पेज है जो कि डॉक्यूमेंट का फिलोसफी और प्रिंसिपल के बारे में बात कर रहा है। ठीक है सर, अब थर्ड डेफिनेशन की तरफ बढ़ते हैं। ये बात कर रहा है डॉक्यूमेंट को लेके पहले दो डेफिनेशंस, और तीसरी बात जो है अब हम Constitution पे आ चुके हैं। क्या कह रहा है ये? In a constitution it presents the intention of its framers, the history behind its creation and the core values and principles of the nation. यानी कि किसी Constitution के कॉन्टेक्स्ट में अगर बात करें तो वो किस बारे में बता रहा है, जो उसके फ्रेमर्स थे, किसके, Constitution के, यानी जिन्होंने Constitution को बताया, सॉरी जिन्होंने Constitution को बनाया, उनके फ्रेमर्स के इंटेंशन के बारे में बात कर रहा है कि वो किन किस इंटेंशन से Constitution को बना रहे थे, उसकी स्टोरी ऑफ क्रिएशन यानी कि जो हिस्ट्री थी उस पर्टिकुलर preamble को और Constitution को बनाने की, उसके बारे में बात कर रहा है, और साथ ही साथ कोर वैल्यूज और प्रिंसिपल्स की बात कर रहा है, किसकी, नेशन की, फ्रेमर्स की नहीं, जो कोर वैल्यूज एंड प्रिंसिपल्स हैं किसी नेशन की, उसके बारे में बात की गई। ठीक है सर, चौथी और आखिरी मीनिंग की तरफ बढ़ते हैं। अब ये क्या कह रही है? ये कह रही है brief introductory statement that sets out the guiding purpose and principles of the document and it indicates the source from which the document which which derives its authority, meaning and the people. ठीक है सर, ये क्या कह रहा है? ये कह रहा है कि एक ब्रीफ इंट्रोडक्टरी स्टेटमेंट है जो किसके बारे में बात कर रहा है, गाइडिंग पर्पस एंड प्रिंसिपल्स के बारे में बात कर रहा है उस पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट के, और साथ ही साथ क्या बता रहा है, उस डॉक्यूमेंट के सोर्स को बता रहा है, और साथ ही साथ क्या कह रहा है, उसकी अथॉरिटी कहाँ से आई और वो लोगों के लिए क्या है। यानी कि अगर हम एक कम शब्दों में प्रिसाइज करके अगर समझने की कोशिश करें कि preamble क्या है, तो preamble कुछ नहीं, केवल एक इंट्रोडक्टरी लाइन है जो principles, values and core essence को बता रही है, किसके, हमारे constitution of india को। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं।
अब हमने चूंकि preamble का मतलब समझ लिया तो पहले preamble को पढ़ ही लेते हैं या preamble को देख लेते हैं। तो अगर आप जब constitution Of India की किताब को खोलेंगे या बेयर एक्ट को खोलेंगे तो आपको मिलेगा preamble, ठीक है सर। और preamble में लिखा होगा ये, इसको एक बार रीड करते हैं जल्दी से, इसको हम यहाँ से ब्रेक डाउन नहीं करेंगे, केवल रीड करेंगे। We the people of India having solemnly resolved to constitute India into a sovereign, socialist, secular, democratic republic and to secure to all its citizens justice, social, economic and political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity, and to promote among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact and give to ourselves this Constitution. ठीक है सर, ये है हमारा preamble. ये जो रेड में लिखा हुआ है, जो हाईलाइटेड पार्ट्स हैं, आप जब बेयर एक्ट को खोलेंगे तो आप देखेंगे ये पार्ट्स वहाँ पे भी हाईलाइटेड है, क्योंकि यही की लाइंस और की वर्ड्स हैं हमारे preamble के, जो हमारे के preamble के एसेंस को बता रहे हैं। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। अगर आप देखेंगे, बुक को खोलेंगे तो आपको कुछ ऐसा दिखेगा preamble बुक के अंडर में। इतना ब्यूटीफाई नहीं होगा अगर आप बेयर एक्ट को खोलेंगे। ये ओरिजिनली जो आ, हमारे Constitution में था उसमें थोड़ा सा इस तरह से इस, इस स्टाइल से लिखा हुआ था, अदरवाइज आपको एक, लेकिन यही इसी तरीके से लिखा हुआ आपको मिल जाएगा किताब के अंदर। यह है हमारा preamble. अब बढ़ते हैं हम preamble की स्टडी के ऊपर। अब हम स्टडी करेंगे preamble को और एनालाइज करेंगे कि अभी तक preamble में क्या हुआ। तो सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, इंपॉर्टेंस पढ़ेंगे किसकी, preamble की। ठीक है सर, तो सबसे पहले शुरुआत करते हैं किसी केस से। ठीक है, अब इस वीडियो लेक्चर में पर्टिकुलरली हम डील करने वाले हैं मल्टीपल केसेस को, तो ये पॉसिबल नहीं है कि मैं सारे केसेस के पहले आपको फैक्ट्स, हिस्ट्री बताऊं, जजमेंट बताऊं, फिर उस केस को बताऊं। अगर आप में से किसी को भी ऐसा लगता है कि इस पर्टिकुलर केस के बारे में आपकी नॉलेज नहीं है या आपको जानने की जरूरत है, तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हैं इस पर्टिकुलर केस के बारे में सर मुझे जानना है, तो उसका वीडियो लेक्चर हम लेके आ जाएंगे। तो पहला केस कौन सा है? पहला केस है रे बेरुबरी केस, 1960 का सुप्रीम कोर्ट का केस है ये, एससी मतलब सुप्रीम कोर्ट। ठीक है सर, अब पहला क्वेश्चन मेरा आप लोगों से ये है कि ये जो इन रे होता है, ये इसका मतलब क्या होता है? किसी भी केस में अगर इन रे लिखा हुआ है तो उसका मतलब क्या है, ये आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। ठीक है सर, तो इन रे बेरुबरी केस है। ये बेरुबरी के बारे में अगर थोड़ा सा आपको मैं बताना चाहूं तो ये डील कर रहा है, ये किसी शख्स का नाम नहीं है, ये जगह को डील कर रहा है। जब इंडिया पाकिस्तान के बॉर्डर डिस्प्यूट हुआ, बॉर्डर डिस्प्यूट से मेरा मतलब है जब बाउंड्री लाइन डिसाइड करी जा रही थी कि इंडिया कौन सा होगा, पाकिस्तान कौन सा होगा, तो ये वेस्ट बंगाल के एक एरिया है, उसको लेके कुछ कंफ्यूजन हुआ था और उसको रिलेटेड ये केस किया गया था। ठीक है सर, आगे बढ़ते हैं। तो इस पर्टिकुलर बेरुबरी केस में क्या बोला सुप्रीम कोर्ट ने, ऐसा बोला, बहुत प्रोलॉन्ग जजमेंट था, उस जजमेंट के एक पार्ट को अगर preamble के पार्ट को उठाया जाए तो उसमें बोला preamble is not a part of the constitution. ठीक है, इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि preamble जो है वो Constitution का पार्ट नहीं है। अब यहीं से आप में से कुछ लोग क्वेश्चन उठा देंगे, बहुत बड़ा क्वेश्चन मार्क, सर अगर वो preamble का पार्ट, preamble जो है वो Constitution का पार्ट नहीं है तो अभी आप हमें इतना ज्यादा ज्ञान क्यों दे रहे थे पिछली स्लाइड में? बताते हैं।
ये है केस 1960 का। इसके बाद अगला केस आया Kesavananda Bharati versus state of Kerala. ये केस आया कब? 1973 में। ठीक है सर, यानी कि इस पर्टिकुलर केस के होने के कितने साल बाद? 13 साल बाद। ठीक है सर, इस पर्टिकुलर केस में ये केस भी बहुत लैंडमार्क केस है, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच थी, बहुत ज्यादा इस केस को पढ़ा जाता है, बहुत वाइडली इसको स्टडी किया जाता है और आज भी इस केस से रिलेटेड रूलिंग्स आती रहती हैं कि मतलब इस केस में कहने का मतलब क्या था, कमेंट्रीज आज भी लिखी जाती हैं इस केस पे कि एक्चुअल में जजेस का इंटेंशन क्या था और इस केस का मतलब क्या था। खैर आगे बढ़ते हैं, तो preamble से रिलेटेड 4 पॉइंटर जो है हम इस केस का एक्सट्रैक्ट बनाएंगे कि 4 पॉइंटर जो है इस केस से पॉइंट आउट किए गए। किससे रिलेटेड? preamble से रिलेटेड। क्या था? पहला तो ये था कि preamble is a part of the constitution, यानी कि बेरुबरी केस ओवररूल हुआ, बेरुबरी केस का ये वाला पार्ट ओवररूल हो गया कि preamble जो है केशवानंद भारती केस में बोला गया Constitution का पार्ट है। उसके साथ ही साथ सेकंड पॉइंट क्या बोला? Preamble of the constitution is of extreme importance. इसका मतलब क्या बोला? पहले तो बोला कि भाई साहब वो preamble जो है ना वो हमारे Constitution Of India का पार्ट तो है ही है, साथ ही साथ वो एक्सट्रीम इंपॉर्टेंस को होल्ड करता है। तीसरी बात क्या बोली गई? तीसरी बात बोली गई constitution shall be read and interpreted in the light of the preamble, यानी कि जो Constitution Of India है उसको पढ़ा जाएगा, लेकिन किसके टर्म पे पढ़ा जाएगा और इंटरप्रेट किया जाएगा? preamble के बेस पे। यानी कि अगर कोई भी कंफ्यूजिंग पॉइंट होता है तो आप preamble को रेफर करेंगे, क्योंकि जो स्पिरिट है, जो एसेंस है Constitution का, वो कहाँ लाई करता है? preamble पे लाई करता है। साथ ही साथ और क्या बोला? Preamble can be amended without altering the basic structure of the constitution. यहां से दो ही इंपॉर्टेंट वर्ड है, यानी कि यहां से हमें यह तो पता चल गया कि preamble जो है वो अमेंड किया जा सकता है, यानी कि जो लेक्चर की स्टार्टिंग में मैंने आपसे सवाल पूछा था अमेंडमेंट हुए होंगे या नहीं, हो सकते हैं या नहीं, उसका जवाब हमें पार्टली मिल गया। क्या? कि Constitution Of India जो है उसका जो preamble है वो अमेंड किया जा सकता है, और बट उसके जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको आप डिस्टर्ब नहीं कर सकते, उसको ऑल्टर नहीं कर सकते। किसको? बेसिक स्ट्रक्चर को। और इसीलिए केशवानंद भारती केस की इंपॉर्टेंस भी बहुत ज्यादा है, क्योंकि ये बात करता है बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन की। अगर आप इसके बारे में पढ़ेंगे, अगर आपको जरूरत लगती है तो हम इसके ऊपर एक स्पेसिफिक लेक्चर लेके आ जाएंगे। ठीक है सर, तो यानी अगर आपके पास कुछ क्वेश्चन ही आ गया कि explain the importance of the preamble, तो आप केशवानंद भारती को कोट करके कह सकते हैं कि इस केस में कहा गया था कि preamble of the constitution holds extreme importance. साथ ही साथ preamble की कुछ और बातें भी अगर आपको पॉइंट आउट करनी है तो आप इस पर्टिकुलर केस को कोट कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं सर, हम इंपॉर्टेंस के अंडर में ही पढ़ रहे हैं। हमने दो केस पढ़े थे, बेरुबरी केस और केशवानंद। अब हम आते हैं तीसरे केस की तरफ। ये केस है Sajjan Singh versus state of Rajasthan 1965 का। अब आप बोलेंगे कि सर वो 1973 का था, उसके बाद आप 1965 लेके आए, क्योंकि केशवानंद भारती बेरुबरी केस को ओवर रूल कर रहा था इसलिए हमने उसके जस्ट बाद लिखा। एक्चुअल में बेरुबरी केस के तुरंत बाद हुआ था ये केस। वो कौन सा केस है? इस केस में इस preamble से रिलेटेड क्या रूलिंग दी गई? इसमें कहा गया preamble is the sum and substance of the features of the constitution, यानी कि मान लेते हैं कि एन नंबर ऑफ फीचर्स जो है वो Constitution के हैं, एन नंबर ऑफ फीचर्स। उसका जो सम एंड सब्सटेंस होगा, उसका जो एसेंस होगा, उसका जो एक्सट्रैक्टेड फॉर्म होगा, वो है हमारा preamble. वही कहने की कोशिश कर रहा है कि preamble is the sum and substance of the features of the constitution. उसके बाद आते हैं अगले केस की तरफ। ये आया 1994 का, ये केस है S R Bommai versus Union of India. इसमें क्या किया गया, इसमें केशवानंद भारती केस के जो अपनी ओपिनियन दी सुप्रीम कोर्ट ने, उसको रिपीट करी और क्या कहा, preamble is an integral part of the constitution. ये सब केसेस हमें पढ़ना जरूरी क्यों है, क्योंकि अगर preamble से रिलेटेड आपको अंडरस्टैंडिंग को एनहांस करना है तो आपको मल्टीपल केसेस के पिलर्स को डेवलप करना पड़ेगा अपने दिमाग में, ताकि आप जो है मल्टीपल डायमेंशंस को टच कर पाएँ। और साथ ही साथ अगर आपको आंसर राइटिंग करनी है, अगर आपको क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, तो भी आपका आंसर मल्टी डायमेंशनल हो, बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव हो और मल्टीपल पॉइंट्स को टच करता हो। एक ऐसे ना लगे, वो एक पैराग्राफ ना लगे कि आपने preamble के बारे में लिखा और आपने छोड़ दिया। खैर आगे बढ़ते हैं। उसके बाद आता है पांचवा केस, ये है Nandini Sundar versus state of Chhattisgarh. भैया हमारे छत्तीसगढ़ का केस है। छत्तीसगढ़ का केस क्या कह रहा है, छत्तीसगढ़ के केस में सुप्रीम कोर्ट ने बोला promise to provide social, economic and political justice given under preamble can not be neglected. यानी कि अब आपने अगर preamble को देखा जब हम पढ़ रहे थे तो उसमें बात करी गई थी social, economic and political justice की, वो किसी भी हाल में नेग्लेक्ट नहीं किया जा सकता। यानी कि एक पार्ट है, ये इसको एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहा है कि preamble में दिए गए किसी भी पार्ट को आप नेग्लेक्ट नहीं कर सकते और साथ ही साथ उसके बेसिक स्ट्रक्चर को भी ऑल्टर नहीं किया जा सकता। अब हम पढ़ेंगे ऑब्जेक्टिव को, यानी कि हमने अभी तक पांच केस लॉस पढ़े किसके इंपॉर्टेंस से रिलेटेड। अब हम पढ़ेंगे Constitution Of India के अंडर में दिए गए preamble के ऑब्जेक्टिव को। ऑब्जेक्टिव क्या कह रहा है, पहला हम देखेंगे सोर्स को। सोर्स कौन है, पीपल ऑफ इंडिया। कैसे, constitution has been prepared by the house of representatives elected by the people. यानी कि Constitution Of India को हम अल्टीमेटली मानेंगे कि उसको, उसका सोर्स कौन है, हम हैं, हम, मैं, आप, हमारी इंडिया, हमारे इंडिया के सिटीजन्स, वो उसके सोर्स है, क्योंकि हम इलेक्ट करते हैं अपने रिप्रेजेंटेटिव को जो कि जाते हैं लेजिस्लेटिव असेंबलीज में, और उसके बाद वहाँ जाके वो, क्योंकि हम सारे लोग तो नहीं जा सकते असेंबलीज में, तो हम अपने रिप्रेजेंटेटिव को वहाँ भेजते हैं, लॉज वो लोग बनाते हैं, लेकिन वो हमको रिप्रेजेंट कर रहे हैं, फेस वो हैं, लेकिन वो उनके पीछे कौन खड़ा है, सिटीजन्स ऑफ इंडिया। इसलिए हम अल्टीमेटली सोर्स किसको मानेंगे, पीपल ऑफ इंडिया को। ठीक है सर। अब बढ़ते हैं टाइप ऑफ गवर्नमेंट के बारे में, यानी ऑब्जेक्टिव में पहला ऑब्जेक्टिव में हमने सोर्स के अंडर में पढ़ा पीपल ऑफ इंडिया, उसके साथ ही साथ अब हम देखेंगे टाइप ऑफ गवर्नमेंट के बारे में। तो टाइप ऑफ गवर्नमेंट क्या कह रही है, सोवरेन। पहला पॉइंट है सोवरेन। सोवरेन क्या कह रहा है, sovereignty lies in the people of India, यानी कि जो सोवरेनिटी है हमारी कंट्री की वो भी लाई करती है किसमें, पीपल ऑफ इंडिया में। यानी कि अल्टीमेट जो अथॉरिटी होल्डर है वो कौन है, वो है पीपल ऑफ इंडिया। यानी कि जो अल्टीमेट हायरार्की में लोग आते हैं वो भले ही आप प्रेसिडेंट होंगे, प्राइम मिनिस्टर होंगे, चीफ मिनिस्टर्स होंगे, लेकिन अल्टीमेटली किसके लिए है ये सब, पीपल ऑफ इंडिया के लिए। यानी कि sovereignty ultimately lies in the people of India. Who are the most powerful, uh, who, who, who is the most powerful clan in a democracy? People of that particular democracy. In our case, people of India. ठीक है sir. Democratic, of the people, by the people, for the people. ये तो हम सबको पता है कि इंडियन डेमोक्रेसी का की लाइन है ये कि ऑफ द पीपल यानी कि लोगों की, बाय द पीपल लोगों से, और फॉर द पीपल लोगों के लिए। ठीक है सर।
तीसरा पॉइंट क्या है? Secular, added by forty second amendment, यानी कि यहाँ से हमें एक चीज़ और पता चल गई कि अमेंडमेंट हुआ है, यानी अब इस लेक्चर में एक और स्लाइड ऐड हो गई अमेंडमेंट की, अमेंडमेंट भी हम पढ़ेंगे। तो जो सेकुलर शब्द है ये ऐड किया गया फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से। इसमें क्या बोला गया? स्टेट का कोई रिलीजन नहीं है। स्टेट मतलब मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तर प्रदेश नहीं, स्टेट का मतलब है कंट्री। तो हमारी कंट्री का कोई रिलीजन नहीं है, रिलीजन न्यूट्रल होगी। कौन सी? India. India as a country will be religion neutral. S R Bommai case में क्या बोला गया था जो हमने ऊपर पढ़ा था? Secularism is a basic structure, यानी कि सेकुलरिज्म को भी बेसिक स्ट्रक्चर का दर्जा दिया गया। यानी कि अब इसका मतलब क्या हुआ? केशवानंद भारती में क्या बोला गया था? केशवानंद भारती में बोला गया था कि बेसिक स्ट्रक्चर को ऑल्टर नहीं किया जा सकता। इसका मतलब है कि अगर preamble में कोई अमेंडमेंट किया जाए तो सेकुलरिज्म शब्द को आप नहीं छेड़ सकते हैं, क्योंकि केशवानंद भारती में कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच ने यह जजमेंट दिया था। उसके बाद क्या है? उसके बाद आया Aruna Roy versus Union of India 2003 का केस, जिसमें बोला गया secularism has a positive meaning, develop respect towards each other, towards other religions. यानी कि जो सेकुलरिज्म शब्द है इसका कोई आप और मतलब ना लें, इसका एक बड़ा ही पॉजिटिव मतलब है कि हर धर्म की तरफ आपकी इज्जत हो और आप हर हर धर्म को इक्वली रिस्पेक्ट करें। ये सेकुलरिज्म का मतलब था जो कि Aruna Roy versus Union of India 2003 के केस में बोला गया। फिर टाइप ऑफ गवर्नमेंट के अंडर में एक और हम पढ़ेंगे सोशलिस्ट को। ये भी किस में ऐड हुआ? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से ऐड किया गया, जो बात कर रहा है किसकी? इकोनॉमिक जस्टिस की। ठीक है सर। उसके बाद हम पढ़ते हैं सोशलिस्ट के अंडर में दो cases, Excelsior versus Union of India 1979। इस केस के बारे में अगर आप पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा फैक्ट्री वर्कर्स एक्सेट्रा के रिलेटेड ये केस था। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने क्या बोला? Principles of the socialism should not be interpreted and implemented to the level that it ignores the interest of private ownership. यानी कि सोशलिज्म आपको इतना ज्यादा भी नहीं कर देना है कि जो प्राइवेट ओनरशिप है उसके राइट्स uh, को आप वायलेट कर दें या आप जो है इग्नोर कर दें उसके इंटरेस्ट को। किसके इंटरेस्ट को? प्राइवेट ओनरशिप के इंटरेस्ट को। साथ ही साथ एक और केस आता है DS Nakra versus Union of India two thousand, ये केस है 1983 का। किसका केस है? सुप्रीम कोर्ट का केस है। इसमें क्या बोला गया? इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला जो पर्पस है वो क्या है? To provide decent standard of life and social security to people. यानी कि सोशलिस्ट जो शब्द है या सोशलिज्म जो शब्द है इसका जो बेसिक मतलब है या जो इसका बेसिक पर्पस है वो ये है कि decent standard of life and social security देनी है किसको? पीपल को। पीपल किसके? इंडिया के, यानी पीपल ऑफ इंडिया को। ठीक है सर। अगला क्या है? सोशलिस्ट पढ़ा, अगला है रिपब्लिक। रिपब्लिक क्या कह रहा है? Head of the nation is an elected representative. जैसे हमको पता है हमारे यहाँ पे इलेक्शंस होते हैं, जो हमारा हेड ऑफ द नेशन है, आपके स्टेट के जो सीएम है वो कौन है? इलेक्टेड है। आपके कंट्री के जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो कौन है? इलेक्टेड है। यहाँ तक कि हमारी कंट्री के जो प्रेसिडेंट हैं वो भी इलेक्टेड है। बट ये है कि जो, जो पीपल ऑफ इंडिया है, जो सिटीजन्स ऑफ इंडिया है, वो डायरेक्टली इलेक्ट नहीं करते हैं। किसको? प्रेसिडेंट को। ठीक है सर। ऑब्जेक्टिव में और आगे बढ़ते हैं। अब पहले हमने पढ़ लिया था, क्या पढ़ा हमने? सबसे पहले हमने पढ़ा सोर्स को, फिर पढ़ा टाइप ऑफ गवर्नमेंट को, उसके बाद हम पढ़ रहे हैं राइट्स ऑफ द पीपल को। ठीक है, राइट ऑफ द पीपल में चार पॉइंट में लिखा हुआ है जस्टिस, पहला राइट है आपका जस्टिस का, क्या है? Social, economic and political justice. दूसरा राइट है लिबर्टी का, किस चीज की liberty? Of thought, expression, belief, faith and ownership.
तीसरा राइट है इक्वालिटी का, of status and of opportunity. चौथा राइट है फ्रेटर्निटी का, assuring the dignity of an individual and unity and integrity of nation. यानी कि ये चार राइट जो है वो दिए गए हैं इंडियन सिटीजन्स को थ्रू द preamble, और ये हमारे preamble का ऑब्जेक्टिव है। अब पढ़ते हैं हम लोग अमेंडमेंट्स को, यानी कि हमने यहाँ से समझा कि अमेंडमेंट हो सकता है और हुआ भी है, हमने पिछली स्लाइड में देख लिया। अब अमेंडमेंट को पढ़ते हैं। तो भाई अमेंडमेंट जब लिखा तो यहाँ केशवानंद भारती केस क्यों लिख दिया, ये भी पढ़ने वाली बात है कि भाई केशवानंद भारती में तो आपने बता दिया था कि केशवानंद भारती केस में बोल दिया गया है कि हाँ भाई अमेंडमेंट हो सकता है लेकिन ओवर रूल नहीं कर सकते, इसलिए हम उसको दोबारा रेफर करेंगे। केशवानंद भारती केस में क्या बोला गया? बोला गया कि जो Constitution का इंपॉर्टेंट पार्ट है कौन? Preamble. Preamble is an important part of the constitution, but उसमें यह भी बोला गया कि preamble जो है अमेंड किया जा सकता है subject to the basic structure, यानी कि बेसिक स्ट्रक्चर को ओवर रूल, बेसिक स्ट्रक्चर को ऑल्टर किए बिना preamble को अमेंड किया जा सकता है। और उसके साथ ही साथ ये भी बोला गया कि बेरुबरी केस को ओवर रूल किया गया, जो हमने पढ़ा था, जिसमें बोला था कि preamble जो है वो Constitution Of India का पार्ट नहीं है। तो इस पर्टिकुलर को केस को रिफर करना जरूरी है। अगर क्वेश्चन आता है अमेंडमेंट से रिलेटेड तो आपको जरूरी है कि आप इस पार्ट को रिफर करें, पहले केशवानंद को रिफर करें, उसके बाद अमेंडमेंट पे जाएं। और अब हम जाते हैं अमेंडमेंट के ऊपर। Constitution Of India के अंडर में दिया गया preamble आज तक केवल एक बार अमेंड हुआ है, वो हुआ है फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट, जो कि 1976 में हुआ था। कौन सी गवर्नमेंट इसको लेके आई थी वो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बताएंगे। इसमें तीन शब्दों को preamble के अंडर में ऐड किया गया था। जब आप preamble को हमने स्टार्टिंग में पढ़ा या आप पढ़ेंगे अभी तो आप देखेंगे उसमें तीन शब्द आपको मिलेंगे, सेक्युलर, सोशलिस्ट और इंटेग्रिटी। ये तीनों के तीनों जो शब्द हैं वो ऐड किए गए फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के द्वारा। और अगर आप फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के बारे में स्पेसिफिक लेक्चर चाहते हैं तो हम वो भी आपको लिए बनाएंगे और जल्दी लेके आएंगे। इस अमेंडमेंट को जब हम पढ़ेंगे तो देखेंगे इसमें सिर्फ यही तीन चेंजेस नहीं थे, और भी बहुत सारी चीज़ें चेंज करी गई थी। ठीक है सर, तो पहला शब्द जो ऐड हुआ वो सेकुलर ऐड हुआ, जैसा हमें पता है भाई सभी जो आपके रिलीजन है वो उसमें न्यूट्रल रहता है स्टेट। साथ ही साथ सोशलिस्ट जो हमने अभी पढ़ा, और साथ ही साथ इंटेग्रिटी जो शब्द है वो ऐड हुआ। इसके बारे में था to prevent the trends of separatism, यानी कि इंटेग्रिटी का मतलब क्या है कि जो सेपरेटिस्ट सोच है या जो सेपरेटिज्म का जो कॉन्सेप्ट है उससे प्रोटेक्ट करने के लिए इंटेग्रिटी शब्द को ऐड किया गया। उसके साथ ही साथ क्या बात हो रही है इंटेग्रिटी की? इंटेग्रिटी में यह भी है कि कोई भी स्टेट इंडिया से अलग नहीं हो सकता, क्योंकि आर्टिकल वन में लिखा है India that is Bharat shall be union of states. Article one जो है Constitution Of India का, यानी preamble के बाद जो अगला पेज आएगा उसको जब आप पढ़ेंगे तो उसमें लिखा हुआ है India that is Bharat shall be union of states, यानी कि वो राज्यों का समूह होगा, यूनियन ऑफ स्टेट्स होगा। और यूनियन ऑफ स्टेट्स में स्टेट के पास ये राइट नहीं है कि वो अपने आप को हटा सके, अपनी कंट्री से अलग कर सके। साथ ही साथ इसमें एक बात और आती है 19 क्लॉज 2 की, यानी कि आर्टिकल 19 क्लॉज 2 किसके अंडर में वो दिया हुआ है Constitution of India के अंडर में ये किस बारे में बात करता है कि स्टेट में put reasonable restrictions on freedom of speech and expression, integrity and sovereignty of India. ये यहाँ तक दिया हुआ है इसमें integrity and sovereignty of India के बेस पे स्टेट जो है वो रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है। यानी कि ये इंटेग्रिटी, यानी अगर कंट्री की इंटेग्रिटी डाउट पे आ जाए तो 19 क्लॉज 2 के अंडर में जो स्टेट है वो आपके ऊपर रीजनेबल रिस्ट्रिक्शन लगा सकता है आपकी freedom of speech and expression पे, या और भी जो आपकी फ्रीडम्स दी गई हैं उसके अंडर में। तो ये था हमारा वीडियो लेक्चर आज का preamble के बारे में, जिसमें हमने पढ़ा एक preamble की ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग को और हमने डेवलप किया अपनी अंडरस्टैंडिंग को preamble और उससे रिलेटेड सारे केसेस से रिलेटेड। आज के इस वीडियो लेक्चर में हमने क्या पढ़ा, जल्दी से उसको सम अप करते हैं। सबसे पहले हमने preamble के मतलब को समझा, उसके साथ ही साथ हमने समझा कि preamble कहाँ दिया हुआ है और वो कैसा लिखा है, हमने उसको भी रीड आउट किया। उसके साथ ही साथ हमने पढ़ा सबसे पहले इंपॉर्टेंस ऑफ द preamble को किसके रेफरेंस में, केस लॉज के रेफरेंस में, केस लॉज को पढ़ा। उसके बाद हम गए ऑब्जेक्टिव पे, यानी कि preamble का ऑब्जेक्टिव क्या है, और उसके बाद हमने पढ़ा अमेंडमेंट को, जो कि सिर्फ एक बार हुआ है, जो कि है फोर्टी सेकेंड कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट। ये पूरी अंडरस्टैंडिंग आई होप आपको समझ में आई हो, आपका preamble से रिलेटेड डाउट क्लियर हो गया हो और अब आप पूरी तरीके से इस कॉन्सेप्ट को क्लियर कर चुके हो। अगर ये वीडियो लेक्चर आपको पसंद आता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। अगर आपकी कोई क्वेरीज हैं तो आप हमें नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। इस पर्टिकुलर वीडियो लेक्चर के फॉलोअप में हम preamble से अंदर दिए गए सारे केसेस के ऊपर एक ब्रीफ वीडियो भी लेके आएंगे, जिसमें हम सारे केसेस को आपको एक्सप्लेन करेंगे। सो आई होप आपको, आपके लिए वीडियो लेक्चर हेल्पफुल रहा हो। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।